हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है सब बेहतर होंगे। मैं आपका दोस्त Memeto panda और आज हम एक इंस्टीट्यूट के बारे पे रिव्यू देंगे, फार्मेसी इंस्टीट्यूट के बारे पे या यूनिवर्सिटी भी आप बोल सकते हो। तो खासकर मेनली ये वीडियो होगा प्लेसमेंट के ऊपर। तो चलो चलते हैं, पहले रिव्यू देखते हैं गूगल पे। तो गूगल पे मैंने पहले से इंस्टीट्यूट का खोल रखा है। तो जो कॉलेज दुनिया है उसने दस में से सात पॉइंट चार रेटिंग दिया, जिसमें से नौ आदमी ने रिव्यू किया था। और ब्राइट एजुकेशन सर्विस में एक आदमी ने वोट किया है और उसने पाँच में पाँच दिया। कॉलेज सर्च में एक रिव्यू दिया है, उसमें भी पाँच में पाँच दिया है। और जो मैं अभी रिव्यू देख रहा हूँ इसमें सबसे ज़्यादा आपको लोकल गाइड की रिव्यू होंगे, जिसमें से परनेश शर्मा ने लिखा है it's good but you got you got to live in hostel, it's compulsory and the food you get there is not good. तो भाई कोई भी हॉस्टल में फूड अच्छे नहीं होते हैं, मतलब कोई भी मेस अच्छा खाना नहीं खिलाता है, ये सच बात है। और ये है सदानंद दत्ता, इन्होंने भी कमेंट किया है, ये लोकल गाइड हैं, तो best pharmacy college in Sikkim Sikkim for dual degree course B pharma and M pharma. उसके बाद सुभोजीत साहा, हाँ यार इसने तो क्या ही बोलूँ। उसके बाद एस के समीम अली ने कमेंट किया है best pharmacy college with good infrastructure and placement profile. भाई आज ध्यान से देख लेना, प्लेसमेंट के बारे में ही मेनली मैं बात करने वाला हूँ, क्योंकि मेरा जो कॉलिंग पे एक्सपीरियंस था और प्लस जो चैट पे एक्सपीरियंस था उसी से रिलेटेड मैं आपको रिव्यू देने वाला हूँ कि ये प्लेसमेंट के नाम पे क्या देते हैं आपको। ठीक है। उसके बाद लोकल गाइड ये भी है Partha Sen, good college of pharmacy. उसके बाद ये भी लोकल गाइड है, very very nice looking, good behaviour doctor and student. उसके बाद अनुभा लुइतल ने फीलिंग लोनली, ये क्या लिख गया भाई। उसके बाद Mayur Deep Bora, well reputed, quite famous in all over India as best private pharmacy college in north east region, also infrastructure and faculty and staff quite good, best pharmacy institute in north east. चलो ठीक है। उसके बाद सयन सयन मजुमदार ने लिखा है job opportunities are maximum here, regular class available but teachers quality not standard. हाँ भाई, अच्छा जो जॉब अपॉर्चुनिटी है उसी का बात भी होगा, क्योंकि प्लेसमेंट में वो भी आता है। और भाई आपने तो सच्चाई बक दिया, जो कि सही है, मेरा काम पे आएगी। और pharmaceutical institution on of the famous east Sikkim, best pharmacy institute in north east India वगैरह, ये भी local guide, local guide, local guide. Javed Ali, amazing job opportunities maximum. हाँ भाई, जिसकी प्लेसमेंट अच्छी नहीं होगी तो उसकी तो जॉब अपॉर्चुनिटी मैक्सिमम क्या बहुत ही रद्दी स्थिति में भी होती है। लोकल गाइड गुड इंफ्रास्ट्रक्चर, कभी कभी लगता है एडी भगवान भाई क्या लिख गए हो यार लोकल गाइड। उसके बाद सयन दास ने लिखा है one of the worst hostel in India, कभी कभी लगता है मैं नॉर्थ कोरिया गया। भाई हॉस्टल कहीं पे भी अच्छा नहीं होता, बस तुम अगर अच्छे से रह लोगे ना और एंजॉय कर लोगे तो तुम्हारे लिए बेटर है, ऐसे तो क्या ही बोलूँ। उसके बाद लो मार्क का कॉलेज हिमालयन नाम से पट मत जाना। भाई इसने सही कहा सुबोलाल ने, क्योंकि मुझे जो प्लेसमेंट वगैरह पे मैंने जो इंक्वायरी की और इन्होंने जैसा मेरे साथ व्यवहार किया और जो चैट किया, उससे मुझे पता चल गया कि ये इंस्टीट्यूट या जो यूनिवर्सिटी है वो किस टाइप का और कितना अच्छा है। तो चलो ये सब हैं लोकल गाइड, अधिकांश आपको इसमें कमेंट किए हुए मिल जाएंगे और कुछ तो इन्होंने अपने ही होते हैं ना स्टाफ या जो टीचर हैं उनसे भी कमेंट करवाया हुआ है। तो ये करते हैं, हर इंस्टीट्यूट करते हैं। तो सबसे पहले चलो यहाँ पे भी please WhatsApp your class marksheet admit registration, ये बाद में देखते हैं, पहले यूट्यूब पे भी देख लेते हैं कि आपको रिव्यू के नाम पे यूट्यूब पे आपको क्या-क्या मिलता है। तो चलो YouTube Himalayan pharmacy institute Sikkim Majitar. तो यहाँ पे जो चार, चार मिनट बाईस सेकंड की वीडियो है, इसमें भी आपको रिव्यू के नाम पे बस इधर उधर दिखा देंगे और इस पे भी कुछ खास रिव्यू नहीं है, थोड़े बहुत इधर उधर के ही हैं। मतलब रिव्यू इसका किसी ने किया नहीं किया है अभी तक यूट्यूबर ने, तो लेकिन मैं करने जा रहा हूँ, तो भाई सपोर्ट भी करना इसी तरह क्लियर वीडियो और हर कॉलेज का अपन चेक करेंगे कैसा क्या करवाते हैं, प्लेसमेंट के नाम पे क्या होता है क्या नहीं होता है। और अगर आपको कोई कॉलेज की जानकारी लेनी है तो मुझे भी कमेंट करें, मैं भी उस कॉलेज को देखूंगा और आपको भी सजेशन थोड़ा बहुत दे सकता हूं, क्योंकि फार्मेसी कॉलेज से रिलेटेड जानकारी मेरे पास है, हाल मतलब अच्छी खासी तो नहीं बोल सकते, लेकिन फिफ्टी परसेंट मैं आपको अच्छे सजेशन दे सकता हूँ। तो ये मेरा स्क्रीनशॉट है क्योंकि मैं अपना मार्कशीट नहीं दिखा सकता आपको टेंथ और ट्वेल्थ के। Please WhatsApp your class twelfth marksheet admit registered certificate and class ten document document where your date of birth mentioned in this number for verification, Himalayan Pharmacy Institute Sikkim. उसके बाद ये है मेरे ऊपर की जो भी है टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट थी। उसके बाद उन्होंने एक पीडीएफ सेंड किया था, तो चलो व्हाट्सएप पे मैं लेके जाता हूँ और आपको मैं पीडीएफ दिखाता हूँ क्या पीडीएफ है। और मैंने बोला था ना कि इसमें मेरे टेंथ और ट्वेल्थ के मार्कशीट है, तो मैं नहीं दिखाना चाहता, आप देख सकते हो वही।
तो यहाँ पे उन्होंने मुझे कहा है you are eligible for admission in D pharma, for admission please pay sixty thousand adjustable in subsequent subsequent payment in Himalayan Pharmacy Institute account number इतना इतना, State Bank of India Majitar branch and R T G S N E F T receipt writing your name and the course applied for on the top of receipt in capital through WhatsApp number इतना। और टोटल फ़ी पाँच हज़ार आपको हर साल के लगेंगे और करीबन आपको fifty five into four instalment, मतलब चार सेमेस्टर के फिफ्टी फाइव करके लगेंगे आपको। तो चलो इतना था। हम्म। तो फिर मेरा जो दूसरा सवाल था इनसे, क्या मैं पिछले साल का रिज़ल्ट देख सकता हूँ? तो इन्होंने मुझे साफ मना कर दिया कि नहीं, आप पिछले साल का रिज़ल्ट नहीं देख सकते। और उन्होंने मुझे फ़ोन पे बोला था कि वो तो स्टूडेंट के कैपेबिलिटी पे डिपेंड करता है ना, और यही सब मतलब एक ही बात को वो घुमा फिरा के हमको बोले जा रहे थे। तो चलो ठीक है, उतना हुआ। और एक ज़रूरी बात है कि जब मैंने मैसेज करता था ना तो ये मुझे कॉल करते थे, कॉल करके वो आंसर देते थे। चैट पे इन्होंने कभी क्लियरली नहीं बोला है, और जो क्लियरली बोला है वो आपको मैं दिखा देता हूँ। तो फिर मैंने 25 जून 2021 को एक मैसेज किया था, क्या सर आप मुझे hostel charge plus food charge list दे सकते हैं और जो भी चार्ज हैं उसके लिस्ट। तो इन्होंने एक मुझे चैट मतलब चैट पे लिखा था, hostel accommodation is included with this, apart from this you have paid to food bill in monthly basis and board admission fee once in year. मैंने बोला था ना पाँच हज़ार रुपये वो सालाना एग्जामिनेशन फ़ी लगेंगे पाँच हज़ार, ठीक। और फिर मैंने उसके बाद पूछा कि अभी कॉलेज खुला हुआ है क्या, तो at present lockdown in progress उन्होंने कहा था। ओके, तो मैंने कुछ लिखा था, उसके बाद मैंने डिलीट कर दिया। सर प्लेसमेंट का डिटेल दीजिए, प्लेसमेंट डिटेल। तो इन्होंने कुछ लिखा नहीं, ना ही इन्होंने कॉल किया था। उसके बाद फिर मैंने इंग्लिश पे लिखा, क्योंकि भाई ये बहुत ज़्यादा ही अंग्रेजी, इनको हिंदी आती है, ये कॉल पे मेरे से हिंदी पे बात करते हैं और बीच बीच में इंग्लिश का टोन लाते हैं, लेकिन इनको अंग्रेजी झाड़नी होती है क्योंकि स्टूडेंट को आपको नीचे गिराना होता है ना, कि किसी तरह कन्विंस कर लेना है और एडमिशन करवा लेगा बालक।
बस यही बात है। तो what is the general placement trend, the average salary and what percentage of student actually find a job directly from campus, what kind and which companies visit in the campus. तो मैंने ये लिखा, तो उसने पहले जो लिखा था वो डिलीट कर दिया। उसके बाद क्या लिखते हैं, मैंने बोला ना घुमा फिरा के जवाब देते हैं, एक ही चीज़ को वही घुमाते हैं। तो इन्होंने लिखा है in Sikkim almost all pharmaceutical companies are present who are providing placement from our college according to student academic performance and capability. चलो भाई इतना तो ठीक है, वो स्टूडेंट के ऊपर परफॉर्मेंस के ऊपर और उसके कैपेबिलिटी पे डिपेंड करता है। तो भाई बता दो ना कौन कौन सी कंपनी तुम्हारे यहाँ पे आती है और कैंपस पे जॉब की ऑफ़र देती है स्टूडेंट के लिए। नहीं भाई साहब को नहीं बताना है वो। तो फिर मैंने लिखा है what is your what is your selection rate salary package. तो इनका भी वो क्लियर जवाब नहीं देंगे आपको, क्योंकि भाई यहाँ पे प्लेसमेंट के नाम पे आपको कुछ भी पकड़ा दिया जा रहा है। मतलब दो स्टूडेंट की प्लेसमेंट होती होगी या तीन स्टूडेंट की मुश्किल से, और बाद बाकी जो एक साठ बच्चे होते होंगे, साठ में से तीन बच्चे के हुए, बाद बाकी तो ऐसे ही। तो उसके बाद व्हाट सिलेक्शन रेट, तो उसके बाद उन्होंने मुझे रिप्लाई दिया था selection and salary package depends according to student academic performance and capability. भाई साहब आपको एक ही सवाल, मतलब हर सवाल के एक ही आंसर आते हैं क्या? मतलब academic performance and capability student पे, भाई ऐसा नहीं है, ऐसा सर नहीं है। जो हमारे टीचर होते हैं ना उन पे भी फिफ्टी परसेंट डिपेंड होता है हमारा रिजल्ट, और फिफ्टी परसेंट स्टूडेंट पे भी होता है। तो क्लियरली बोलो ना, नहीं इनको क्लियरली नहीं बोलना है क्योंकि इनके कॉलेज में कुछ गड़बड़ियाँ हैं जो बताना ये नहीं चाहते हैं। हर कॉलेज पीसीआई अगर अप्रूव्ड है तो ये सोच के एडमिशन मत करवा लेना कि आपका रिजल्ट बढ़िया आएगा, आपका रिजल्ट नॉर्मल आ सकता है, ठीक। और जॉब के लिए फिर आपको धक्के खाने होंगे। और अगर कैंपस से आपको जॉब मिलता है ना वो सही चीज़ है, कैंपस के बाहर आपको बहुत स्ट्रगल करना होगा जॉब के लिए। तो सोच समझ के कॉलेज पे एडमिशन करवाना। सिक्किम हाँ पढ़ने के लिए एक अच्छा जगह है क्योंकि वहाँ का जो वातावरण है ना वो सही चीज़ है, और वहाँ पे ट्रैफिक वगैरह तो मुझे नहीं लगती उतनी खास होगी, तो वहाँ पे आपको पढ़ने में भी मन लगेगा और टेम्परेचर ना होने के कारण आप स्टडी भी अच्छे से कर सकते हो। और चलो दूसरा चीज़ देखते हैं, have you any problem to tell me about your college placement status. मैंने लास्ट में ये लिखा, तो ये भाई ये जो सर थे ये गुस्साए और मुझे कॉल करते हैं।
उसके बाद मुझे बोलते हैं कि आप एक ही सवाल पूछ रहे हैं, तो मैंने बोला कि सर ये मेरा हक है, मैं प्लेसमेंट के बारे में पूछ सकता हूँ और आपको बताने में कोई दिक्कत है क्या, या आपके कॉलेज पे कोई आँच आ जाएगी अगर आप बता देंगे प्लेसमेंट के बारे में, या आपके कॉलेज पे कौन-कौन से कंपनी आते हैं जॉब देने के लिए, जॉब ऑफर करने के लिए, आप वो भी नहीं बता रहे हैं, तो मैं कैसे आपके कॉलेज पे एडमिशन करवा लूँ। तो ये मुझे क्या बोलने लगे कि आपने 2015 पे टेंथ पास किया था, उसके बाद 2017 पे आपका ट्वेल्थ पास हुआ था और उतने साल से अब जाके आप फार्मेसी करना चाहते हैं, तो आपको कोई भी कंपनी जॉब नहीं देंगी। भाई ये क्या रीज़न हुई यार? मेन चीज़ तो ये है ना कि मैंने जो सवाल किया उसका जवाब दीजिए। आप मुझे डरा के आप चाहते कि मैं आपके कॉलेज में एडमिशन ले लूँ, मैं कतई नहीं लूँगा ऐसे में एडमिशन, क्योंकि यहाँ पे तो फ्रॉड हो रहा है, पूरा फ्रॉड हो रहा है। और रिव्यू के नाम पे तो मैंने आपको दिखाई दिया क्या क्या है, यूट्यूब में भी रिव्यू इसका किसी ने नहीं किया है। और सिक्किम मैंने माना कि बहुत अच्छी जगह है, लेकिन भाई ये PCI aApproved College, इस टाइप के PCI aApproved College में कभी एडमिशन मत लेना। और बाद बाकी आपकी रिस्क है, अगर आपको नॉर्मल स्टडी करनी है तो आप जाके कर सकते हो। और ये वीडियो खासकर प्लेसमेंट के ही बारे पे था, ठीक है ना। और वहाँ के जो स्टाफ है वो किस तरह सपोर्टिव नेचर है या नहीं है वो मैंने बताया है। अब बाद बाकी आपकी मर्ज़ी। तो इतना ही था। और PCI aApproved College आपको बहुत सारे मिलेंगे और PCI अप्रूव्ड पे भी मैं एक वीडियो बता, बना दूंगा जो भी PCI अप्रूव्ड है, ठीक है ना। तो इतना ही था, टेक केयर, बाय।